Hello everybody, subscribe to our channel and click on the bell icon to get amazing tips and tricks of Excel from excel superstar dot org.
Hello दोस्तों, PowerPivot में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर आपने कोई भी डेटा इंपोर्ट करते समय फिल्टर एक्टिवेट किया है तो उसे कैसे डीएक्टिवेट कर सकते हैं और पुराना डेटा पूरा कैसे इंपोर्ट कर सकते हैं। कुछ इजी स्टेप्स है, चलो देख लेते हैं। सबसे पहले हम होम टैब में जाने के बजाय Design टैब में जाएंगे। Design टैब में आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है टेबल प्रॉपर्टीज़, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। कुछ वर्जन्स में कुछ टेबल प्रॉपर्टीज़ के प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, बट अगर आपने लेटर वर्जन्स इंस्टॉल किया है या अपग्रेड किया रहेगा तो आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व होते हुए मिलेगा। मैं आपको दोनों प्रोसेस एनीवे बता दूंगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने रेटिंग कॉलम जो है उसे डीएक्टिवेट रखा है और साथ ही साथ डिवीज़न में मैंने दो डिविजन्स को मैंने फिल्टर कर रखा है। अगर आप राइट साइड से स्विच टू में टेबल प्रीव्यू ऑप्शन ऑन रखते हैं तो आपको पूरा का पूरा टेबल प्रीव्यू ही दिखाई देगा, जहाँ पे आपको सिर्फ ऑप्शंस को क्लियर फिल्टर करना है, जिससे आपका पूरा डेटा आ जाएगा और जो कॉलम आपको चाहिए उसको आपको टिक करना है। गलती से मैंने यहाँ पे अनटिक कर दिया था, मैं वापस उसको रिटिक कर देता हूँ। ये एक सिंपल प्रोसेस हुआ। अगर आपके पास टेबल प्रीव्यू ऑप्शन नहीं अवेलेबल है तो आपको Query Editor में जाना है और Query Editor में घबराने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा डेटा अगर आप देख रहे हो, ये सिंपल query language है जहाँ पे बताया जा रहा है कि सेलेक्ट टेबल करना है एम्प्लॉय डेटा में से ये सारे के सारे डेटा, और वो भी बताया गया है कि जहाँ पे ये पैरामीटर है उसे नहीं फिल्टर करना है। जैसे कि अगर आपको मैं पढ़ के सुनाऊँ, जैसे कि है वेयर not मतलब ना हो, डिवीजन आईडी में R A D, division I D में आर डी डी, और साथ ही साथ अगर डिवीजन में ब्लैंक हो तो वो चीज़ों को फिल्टर करके डेटा में इंपोर्ट नहीं करना है। मुझे सिर्फ करना यह है कि इस पर्टिकुलर लाइन को यहाँ से डिलीट कर देना है और सेव पे क्लिक कर देना है। जैसे मैं सेव कर दूंगा तो मुझे सारा का सारा डेटा वापस मिल जाएगा। अब वापस अगर मैं जाऊँ तो उसमें एक ही प्रॉब्लम है, आप एक बार आप एडिट कर दोगे क्वेरी व्यू में तो आपको वापस टेबल व्यू नहीं मिलेगा। तो इन केस अगर आपके पास टेबल व्यू अवेलेबल है और आपको क्वेरी व्यू नहीं समझ में आ रहा तो मैं पर्सनली सजेस्ट करूंगा कि टेबल व्यू का इस्तेमाल कीजिए। नहीं तो अगर आपके टेबल व्यू अवेलेबल नहीं है तो क्वेरी व्यू से भी काम चला सकते हैं। As simple as that. उम्मीद करता हूं कि आपने कुछ नया सीखा। तब तक के लिए प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।